हेलो एस्पिरेंट्स, आइए देखते हैं क्या है आज की खास खबरें। फ्रंट पेज पे हमारी पहली खबर है, secret papers on Rafale deal stolen says government. बुधवार को अटॉर्नी जनरल के के वेणुगोपाल ने सुप्रीम कोर्ट से ये कहा कि 36 राफेल जेट्स की खरीद पर जो The Hindu ने सीक्रेट डॉक्यूमेंट्स पब्लिश किए थे वो रक्षा मंत्रालय से चोरी किए गए थे और शायद ये काम पुराने कर्मचारियों ने किया है। मिस्टर वेणुगोपाल ने 6 मार्च के The Hindu के लीड आर्टिकल का संदर्भ लेते हुए ये कहा कि संवेदनशील जानकारी जैसे कि हथियारों की कीमत अब पब्लिक डोमेन में है। सरकार ये बिल्कुल नहीं चाहती थी कि ऐसी संवेदनशील जानकारी का खुलासा हो, नेशनल सिक्योरिटी, राष्ट्रीय सुरक्षा को मद्देनजर रखते हुए। उन्होंने ये भी सबमिट किया कि इन सीक्रेट डिफेंस डॉक्यूमेंट्स के प्रकाशन की वजह से राष्ट्रीय सुरक्षा खतरे में पड़ गई है और इसी के साथ मैत्रीपूर्ण विदेशी शक्तियों से, फ्रेंडली फॉरेन पावर से संबंध प्रभावित हुए हैं। Next is coming soon, the Indian music of museum of natural history. Dinosaur के जीवाश्म से लेके प्री ह्यूमन स्कल्स तक भारत में ऐसी जियोलॉजिकल और पैलियंटोलॉजिकल स्पेसिमेंट्स का एक बड़ा खजाना है, जहां ग्रह की हिस्ट्री और साइंटिफिक इंफॉर्मेशन जैसी कई जानकारियां अवेलेबल है। लेकिन ऐसे दुर्लभ नमूने देश भर की अलग-अलग लैब्स में बिखरे पड़े हैं। इसीलिए इस प्री हिस्टोरिक हेरिटेज या हम कह सकते हैं प्रागैतिहासिक विरासत को अच्छे से संरक्षित करने के लिए सरकार उन्हें एक ही जगह पर रखने की योजना बना रही है। उस जगह को कहा जाएगा अर्थ म्यूजियम। इस म्यूजियम को American museum of natural history या फिर यूएस के स्मिथसोनियन म्यूजियम के ऊपर मॉडल किया जाएगा। जी वी आर प्रसाद, जो कि department of geology university of Delhi के हेड है, उन्होंने बताया कि ये म्यूजियम पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के तहत बनाया जाएगा और इसे दिल्ली, नोएडा या गुरुग्राम में कहीं लोकेट किया जाना है। Next is ministry plugs loophole that allowed plastic waste import. सरकार ने उन खामियों को दूर कर दिया है जिसकी वजह से भारत में प्लास्टिक वेस्ट को प्रोसेसिंग के लिए इंपोर्ट किया जाता था। बुधवार को ministry of environment, forest and climate change, environment ministry ने एक ऑर्डर में ये कहा कि देश में सॉलिड प्लास्टिक वेस्ट को इंपोर्ट करना निषेध है, प्रोहिबिटेड है, खास करके स्पेशल इकोनॉमिक जोन्स और एक्सपोर्ट ओरिएंटेड यूनिट्स में भी। आइए एक नजर डालें भारत में प्लास्टिक के उत्पादन और खपत पर। भारत प्लास्टिक स्क्रैप का 10वां सबसे बड़ा इंपोर्टर है। China, Hong Kong, Netherlands, Germany, US, Belgium, Malaysia, Canada, Austria और ताइवान के बाद।
इंडिया में रोजाना 25,940 टन प्लास्टिक का उत्पादन होता है, जिसमें से सिर्फ 15,564 टन कलेक्ट किया जाता है। प्लास्टिक प्रोसेसिंग इंडस्ट्री ने 2010 और 2015 के बीच 10% ग्रोथ रेट रिकॉर्ड की है। यह अपेक्षा की जा रही है कि भारत के सालाना प्लास्टिक खपत 12 मिलियन टन से 2020 तक 20 मिलियन टन हो जाएगी। भारत में प्लास्टिक की औसत प्रति व्यक्ति खपत 11 केजी है, जो कि 28 किलोग्राम के वैश्विक औसत ग्लोबल एवरेज से काफी कम है। Solid waste generation per capita यानी प्रति व्यक्ति ठोस अपशिष्ट उत्पादन को अगर हम देखें तो छोटे टाउन्स में 0.17 kilogram per person per day है, जो कि वही बड़े शहरों में 0.62 kilogram per person per day है। Next is Indore gets cleanest city tag for third year in a row. बुधवार को केंद्र द्वारा घोषित किए गए क्लीनलीनेस सर्वे में इंदौर को लगातार तीसरी बार भारत की क्लीनेस्ट सिटी, सबसे साफ सुथरे शहर का टैग दिया गया है। दूसरी और तीसरी पोजीशन छत्तीसगढ़ के अंबिकापुर और कर्नाटका के मैसूरू को मिली है। 2019 के स्वच्छ सर्वेक्षण अवार्ड्स प्रेसिडेंट रामनाथ कोविंद द्वारा नई दिल्ली में प्रदत्त किए गए। नई दिल्ली म्युनिसिपल काउंसिल को क्लीनेस्ट स्मॉल सिटी का अवार्ड दिया गया है। वहीं उत्तराखंड के गौचर को बेस्ट गंगा टाउन का अवार्ड दिया गया। क्लीनेस्ट बिग सिटी का अवार्ड अहमदाबाद को दिया गया, जबकि फास्टेस्ट मूविंग बिग सिटी का अवार्ड रायपुर को दिया गया। उज्जैन को क्लीनेस्ट मीडियम सिटी का अवार्ड मिला है। वहीं मथुरा वृंदावन को फास्टेस्ट मूविंग मीडियम सिटी का टैग दिया गया। Next is ISRO French agency seal agreement on maritime security. National space agency ISRO और उसकी फ्रेंच काउंटर पार्ट CNES ने बुधवार को एक एग्रीमेंट साइन किया है, जिसके अंतर्गत मई महीने में देश में एक जॉइंट मैरीटाइम सर्विलेंस सिस्टम लगाया जाना है। ये दोनों देश एक लो अर्थ ऑर्बिटिंग सैटेलाइट का एक कॉन्स्टलेशन लगाएंगे, जो कि विश्व स्तर पर जहाजों के मूवमेंट को पहचानने के लिए और ट्रैक करने के लिए होगा, और खास करके जो कि इंडियन ओशन रीजन जहां फ्रांस के रीयूनियन आइलैंड्स है, वहां पे जहाज के मूव को ट्रैक किया जाना है। Next is poorest of poor and uneducated women left behind in ICDS. एक WHO bulletin के द्वारा पब्लिश किए गए एक पेपर के अनुसार आंगनवाड़ी सेवाएं अपने महत्वपूर्ण लाभार्थी जो कि पुअरेस्ट ऑफ द पुअर और अनएजुकेटेड माएँ हैं, उन तक नहीं पहुंच पाती है।
सरकार की integrated child development scheme anganwadi या चाइल्ड केयर सेंटर्स में छोटे बच्चों, प्रेग्नेंट महिलाओं और स्तनपान कराने वाली महिलाओं को छह सर्विसेज या फिर छह सेवाएं प्रदान करती है। इन छह सेवाओं के पैकेज में जो सेवाएं शामिल है वो है supplementary nutrition, referral services, immunization, health checkup, pre school non formal education और health and nutrition education. Next is Balakot satellite photo show madrasa building still standing. Reuters द्वारा रिव्यू करी गई हाई रेजोल्यूशन सैटेलाइट इमेजेस में उत्तर पूर्वी पाकिस्तान में जैश ए मोहम्मद द्वारा चलाई जा रही रिलीजियस स्कूल जैसे कि तैसे खड़ी है जैसे पहले थी। जैसा कि आप फोटो में देख सकते हैं, अप्रैल 25 2018 में ये मदरसा यहाँ पे था, वो बिल्कुल वैसे ही है जैसा कि मार्च 4 2019 को दिखाया जा रहा है, बिल्कुल छह दिनों के बाद जब भारत ने एयर स्ट्राइक किया था उस जगह पे। ये इमेजेस मोदी सरकार द्वारा दिए गए पिछले आठ दिनों के स्टेटमेंट्स पर एक शंका खड़ी करती है कि 26 फरवरी को उन्होंने लक्षित लक्ष्य पर बॉम्बिंग करके कई आतंकवादियों को मार गिराया। Next is wind energy capacity expansion to slow in next five years says CRISIL. CRISIL की एक रिपोर्ट अनुसार 2019 से 2023 के बीच विंड एनर्जी सेक्टर में क्षमता वृद्धि धीमी पड़ जाएगी, जिसके अंतर्गत सिर्फ 14 से 16 गीगावाट ही ऐड किया जाना है। और ये सब इसलिए क्योंकि बिड रिस्पॉन्सेज और ओरिजिनल इक्विपमेंट की प्रॉफिटेबिलिटी में गिरावट आ गई है। कॉम्पिटिटिव बिडिंग मैकेनिज्म, प्रतिस्पर्धी बोली तंत्र की ओर शिफ्ट की वजह से इंडस्ट्रियल ग्रोथ धीमी पड़ गई है और इसका कारण है टैरिफ में महत्वपूर्ण गिरावट होना। कॉम्पिटिटिव बिडिंग मैकेनिज्म की ओर शिफ्ट हो जाने से विंड एनर्जी सेक्टर में टैरिफ्स 4 से 4.5 पर यूनिट से लेके 2.4 से 2.6 पर यूनिट की गिरावट हो गई है। इसी के साथ हमारा आज का The Hindu का विश्लेषण यहीं समाप्त होता है। The Hindu के Daily current affair videos Hindi में देखने के लिए हमारे YouTube channel A Asia young IAS को सब्सक्राइब करें। बेल का बटन दबाना ना भूलें।